Welcome students and welcome friends, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल iStudy में। आज मैं आपके साथ वर्कशीट नंबर 26 करूंगा। 26 वर्कशीट है, इंग्लिश सब्जेक्ट की वर्कशीट है, क्लास सिक्स्थ के लिए। डेट है 28 ऑफ December 2020, 28 December 2020 के लिए डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है जो दिल्ली का, या हम कहें एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उसने जो वर्कशीट भेजी है वो है 26 नंबर की वर्कशीट इंग्लिश सब्जेक्ट की क्लास सिक्स्थ के लिए। सबसे पहले नेम ऑफ द स्टूडेंट आपको अपना यहाँ पर फिल करना है, name of the class teacher आपको अपना यहाँ पर फिल करना है। लेसन है फेयर प्ले। इस फेयर प्ले चैप्टर को मैंने आपको प्रीवियस थ्री वर्कशीट में, जो बच्चे कंटिन्यूसली इसको देख रहे हैं, स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं, उनको पता होगी, मैंने उनके साथ डिस्कस किया है। सभी बच्चों से जो नए बच्चे हैं उनको मैं कहना चाहूँगा कि इस चैप्टर को आप जब ही समझ पाएंगे जब आपने वो पिछली वर्कशीट देखी होंगी। आप प्लीज़ वीडियो के सेक्शन में जा कर के वो वर्कशीट देख लें। तो आइए शुरू करते हैं। बहुत ही अच्छी एक स्टोरी है फेयर प्ले। आपके लिए मैं कोशिश करके इतने वीडियोस लेके आता हूं, तो मेरी भी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मुझे केवल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके अपना धन्यवाद दें। आप सभी स्टूडेंट से जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है। तो आइए शुरू करते हैं। Has your best friend ever done something you thought was wrong, कि क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि आपका जो फ्रेंड है उसने आपके साथ कुछ गलत किया है। हैज़ योर बेस्ट फ्रेंड, कि आपके जो बेस्ट फ्रेंड है, एवर डन, उसने कुछ किया है, समथिंग you thought, thought मतलब सोचना, जो आपने सोचा कि गलत है। आपको अपना आंसर यहाँ लिखना है। आपके बेस्ट फ्रेंड ने आपके साथ अगर कुछ गलत किया है तो आपको येस लिखना है और गलत नहीं किया तो नो लिखना है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, did your friend try to correct himself, कि क्या आपके दोस्त ने उस गलती को सुधारने की कोशिश की है। आफ्टर योर सजेशन, जब आपने उसको सजेशन दिया, यस, अगर हाँ उसने अपनी गलती को माना है, सुधारा है तो आप यस लिखें, अदरवाइज आप नो लिखें, क्योंकि सभी के आंसर्स अलग-अलग हो सकते हैं। हो सकता है किसी का इतना अच्छा दोस्त होगा कि उसने आज तक उसको कभी कोई धोखा ना दिया हो। इसके बाद है what changed after your suggestion to your friend, कि हाँ अगर किसी बच्चे के साथ या किसी के दोस्त ने उसको धोखा दिया है, आपने उसको सजेस्ट किया है, तो क्या चेंज उसके अंदर आया है वो आपको लिखना है। मानो उसके अंदर, मैं ये सभी बच्चों के लिए छोड़ रहा हूँ, मैंने खुद से मन से फिल नहीं किया है आज, क्योंकि हो सकता है अलग-अलग चेंजेस सभी के अंदर आए हों। मानो अगर मेरा कोई दोस्त था और मैं उसको सजेशन देता, समझाने के तौर पे बता रहा हूँ, तो एक तरह से हम लिख सकते हैं ऑनेस्ट। क्या चेंज आया कि वो अब ऑनेस्ट हो गया, उसका यह जो है वो ईमानदार हो गया। या फिर हम लिख सकते हैं रिस्पॉन्सिबल, वो जिम्मेदार हो गया। ठीक है, इस तरह से आपको जो भी समझ में आए, जो भी आपको सजेशन से चेंज आपका जो दोस्त हुआ है वो आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे आप लिख सकते हैं ही बिकेम रिस्पॉन्सिबल, कि वो बहुत ही जिम्मेदार बन गया। इस तरह का जो है सजेशन आप लिख सकते हैं। तो आइए अब इस स्टोरी को पढ़ते हैं। Let us read what happened next in the story fair play, कि आगे स्टोरी फेयर प्ले में क्या हुआ। The panchayat was held under the old banyan tree. Banyan tree क्या होता है? बरगद का पेड़। कि जो वो पंचायत है वो उस ओल्ड जो बहुत ही बरगद का पेड़ था उसके नीचे हुई। अलगू स्टूड अप, अलगू खड़ा हुआ, स्टूड अप मतलब खड़ा हुआ, एंड सैड बोला, the voice of the panch, की जो पंच की जो आवाज़ होती है, is the voice of God, कि वो भगवान की आवाज़ होती है। Let Sahu nominate the head panch, कि मैं जो समझू साहू है उसको आज्ञा देता हूँ कि वो नॉमिनेट करे, नॉमिनेट करे हेड पंच को, कि वो जिसको भी पंच चुनना चाहता है वो उसको नॉमिनेट कर सकता है। I will abide by his decision, और जो भी वो फैसला देगा मैं उसके साथ, अबाइड बाई का मतलब होता है फॉलो करना, किसी चीज़ को अबाइड बाई अगर कहें तो एक तरह से आपको वो मानना पड़ता है। साहू सॉ his chance, अब साहू को क्या लगा कि उसको एक चांस मिला है, and proposed the name of Jumman, और उसने किसका नाम लिया? जुम्मन का, क्योंकि उसको क्या लगा था कि जो जुम्मन है वो अब जो है अलगू चौधरी का दुश्मन था, क्योंकि पिछले झगड़े के बाद जो हम प्रीवियस वर्कशीट में कर चुके हैं, क्योंकि जो जुम्मन है और अलगू कभी अच्छे दोस्त हुआ करते थे, पर एक डिस्प्यूट के कारण जो बूढ़ी आंट जो जुम्मन की थी उनकी वजह से जो, जो डिस्प्यूट, डिस्प्यूट का मतलब होता है झगड़ा, तो उन दोनों में क्या हो गई थी दुश्मनी, और जुम्मन अपना बदला लेना चाहता था। तो इसीलिए साहू ने क्या किया, साहू सॉ his chance, उसने अपना चांस मिला, and propose the name of Jumman, और जुम्मन का नाम उसने प्रपोज कर दिया। अलगूज हार्ट सैंक, और अलगू का जो दिल है वो इस बात से थोड़ा क्या हो गया, घबरा गया। ही टर्न्ड पेल, पेल का मतलब होता है पीला पड़ गया, एक तरह से घबराहट से वो पीला पड़ गया। But what could he do, पर वो अब क्या कर सकता था, क्योंकि हेड पंच जो नॉमिनेट करने के लिए भी तो किसने कहा था, अलगू ने ही साहू को कहा था कि वो चाहे तो किसी को भी हेड पंच चुन ले। अब उसने किसको चुना, उसने जुम्मन को। इस बात से जो है थोड़ा अलगू घबरा गया था, पर वो अब कर भी क्या सकता था। आगे देखिए, the moment, उस क्षण, जुम्मन बिकेम हेड पंच, जैसे ही जुम्मन हेड पंच बना, मुख्य पंच बना, ही रियलाइज्ड, रियलाइज्ड का मतलब उसको महसूस हुआ, his responsibility, अपनी जिम्मेदारी, एज ए जज, एक जज के तौर पे, and the dignity of his office, और जो उसको कार्य दिया गया था उसकी एक तरह से डिग्निटी, उसका जो वो भार था, उसका जो कर्तव्य था, वो उसको रियलाइज हुआ। Could he seated in that place have his revenge now. Revenge का मतलब क्या होता है, बदला। रिवेंज का सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स मैं आपको लिख के बताता हूं उनको अलग से डिफ़िकल्ट वर्ड्स के सेक्शन में नोट डाउन कर लिया करें। Could he seated in that high place, कि उस ऊंची जगह पर बैठ करके हैव हिज रिवेंज नाउ, कि क्या वो अब अपना बदला ले सकता था। ही थॉट एंड थॉट, वो सोचता रहा और सोचता रहा। नो, नहीं, he must not allow his personal feelings to come, वो अब ये नहीं कर सकता था कि जो उसकी पर्सनल खुद की जो फीलिंग्स थी उनको to come in the way, कि वो आए, of speaking the truth and doing in doing justice, कि जो भी वो सच कहता, ट्रुथ, ट्रुथ मतलब सच, और जो भी वो जस्टिस करता, न्याय, जस्टिस का मतलब होता है न्याय, तो वो उन दोनों के, इन दोनों के बीच में अब अपनी जो उसकी पर्सनल दुश्मनी थी, एनिमिटी थी, उसको नहीं ला सकता था। आगे देखिए, both Algu and Sahu stated their case, Algu और साहू ने अपना केस बताया। दे वर क्रॉस एग्जामिन्ड, दोनों से क्वेश्चन किए गए। The case was considered deeply, और इस केस को कंसीडर किया गया डीपली, बहुत ही गहरे तरीके से इसको देखा गया, अच्छे तरीके से इसको देखा गया। देन जुम्मन स्टूड अप, तो जुम्मन है क्या, वो खड़ा हो गया, एंड अनाउंस्ड, और उसने अनाउंस किया, इट इज़ आवर ओपिनियन, कि मेरी, हमारी राय है, that Sahu should pay Algu the price, कि साहू को, अलगू को प्राइस है जो वो पे करना होगा, ऑफ द बुलक, जो है बैल का जो प्राइस है वो उसको पे करना पड़ेगा।
When Sahu bought the bullock, जब साहू ने बैल को खरीदा था, it suffered from no disability. Suffer मतलब एक तरह से किसी तरह की उसको कोई बीमारी नहीं थी। सफर्ड नो डिसेबिलिटी, उसमें कोई बीमारी या किसी तरह की कोई अपंगता, डिसीज, रोग नहीं था। The death of the bullock was unfortunate, कि जो डेथ है, जो वो बैल मरा, हाँ, वाज अनफॉर्चुनेट, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। But Algu could not be blamed for it, पर अलगू को इस बात के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। ब्लेम का मतलब होता है जिम्मेदार ठहराना। Algu could not contain his feeling, Algu अपनी फीलिंग्स को नहीं रोक पाया। ही स्टूड अप, वो खड़ा हो गया और बोला, and said loudly over and over again, लगातार वो बार बार एक ही बात को रिपीट करता रहा। और वो क्या, विक्ट्री टू पंचायत, की पंचायत की जय हो, दिस इज जस्टिस, ये न्याय है, God lives in the voice of panch, और वास्तव में जो भगवान है वो पंच की आवाज़ में होता है। एक तरह से जो पंच है वही भगवान होता है। सून आफ्टर, थोड़ी ही देर बाद, Jumman came to Algu, Jumman Algu के पास आया, जो उससे बदला लेना चाहता था कभी, एम्ब्रेस्ड हिम, और उसको गले लगा लिया, and said since the last panchayat, की आखिरी पंचायत के बाद, I had become your enemy, कि आखिरी पंचायत के बाद मैं तो तुम्हारा क्या बन गया था, एनिमी। एनिमी का मतलब होता है शत्रु या दुश्मन। आई टुडे आई रियलाइज्ड, पर मुझे आज रियलाइज हुआ, what it meant to be a panch, कि एक पंच होना कितना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं, एक पंच की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कितनी ज़रूरी है, पंच का जो न्याय, न्याय करने का जो दायित्व है वो कितना ज़रूरी है। A panch has no friend nor enemy, कि एक पंच का ना कोई फ्रेंड होता है ना एनिमी, यानी कि शत्रु होता है। ही नोज ओनली जस्टिस, और वो केवल क्या जानता है, जस्टिस, न्याय करना जानता है। Let no one deviate from the path of justice, कि को भी डेविएट, डेविएट का मतलब होता है भटकना, कि जो पाथ है, रास्ता है जस्टिस का, उस पर से कभी कोई भटके ना। ट्रुथ फॉर फ्रेंडशिप और एनिमिटी, कि अगर कोई दुश्मन है या शत्रु है तो इस बात को एक जज को कभी नहीं देखना चाहिए। Algu embraced his friend, Algu ने भी एम्ब्रेस, एम्ब्रेस का मतलब होता है गले लगाना, जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हो, गले लगा लिया, एंड वेप्ट, और रोने लगा। And his tears washed away, और जो उसकी जो आंसू थे वो निकल गए all the dirt of mister misunderstanding between them, और उन दोनों के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो भी उनके समझ आपस में जो झगड़ा था या जो भी उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग आपस में हुई थी, वो दोनों के बीच से वॉश अवे एक तरह से निकल गई। आगे देखिए क्वेश्चन है on the basis of your reading of the passage. जिन भी स्टूडेंट्स को अभी ये समझ में नहीं आया, एटलीस्ट टू टाइम्स इसको वॉच करें। सभी बच्चों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि समझना ज़रूरी है, समझ के ही आप क्वेश्चंस को करें। पहले एक बार और देख लें अगर समझ में नहीं आए, क्योंकि टू टाइम्स में मेरा मानना है ज़रूर आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं जो हमने पैसेज पढ़ा। Write true and false, true and false. True मतलब सही या सच और फॉल्स मतलब गलत। हमें स्टेटमेंट को पढ़ना है कि क्या वो सही है या गलत है। Sahu saw his chance, Sahu ने अपना चांस देखा and propose the name of Jumman as head panch, कि साहू उनको ये लगा कि मैं जो है जुम्मन को अपना जो हेड पंच वो नॉमिनेट कर दूं, इसलिए उसको एक चांस लगा कि इसे मैं बदला ले सकता हूं। देखिए यहाँ पर ये लाइन लिखी भी हुई है, Sahu saw his chance and propose the name of Jumman. तो ये क्या आएगा, सही है, यानी कि ट्रू, यहाँ पर ट्रू आएगा। जुम्मन अनाउंस्ड, जुम्मन ने अनाउंस किया that Sahu should not pay Algu the price of bullock, कि जुम्मन ने क्या अनाउंस किया कि साहू को, अलगू चौधरी को जो बैल का जो दाम है वो नहीं देना होगा। तो क्या ये बात सही है या गलत है? तो ये बात पूर्णतः गलत है, तो यहाँ पर आएगा फॉल्स, क्योंकि उसने तो कहा था कि अलगू को जो है बैल के पैसे जुम्मा साहू के द्वारा दिए जाएंगे। इसके बाद है ए पंच, मैं आपको आंसर्स दिखा देता हूँ, आप यहाँ से देख लीजिए, यहाँ पर लिखे हुए हैं already. A panch knows only justice, कि पंच का केवल क्या होता है, वो केवल क्या जानता है, न्याय, जस्टिस यानी कि न्याय। हैज नो फ्रेंड और ए नो फ्रेंड नॉर एनिमी, कि ना तो उसका कोई दुश्मन होता है और ना ही उसका कोई दोस्त होता है। तो ये बात भी ट्रू है। देखो यहाँ पर ये लाइन लिखी हुई है। इसके बाद है जुम्मन रियलाइज्ड his responsibility, Jumman को अपनी जिम्मेदारी दिखी एज ए जज, एक जज के तौर पर। Once he became the head panch, जैसे ही वो हेड पंच बना तो उसको अपनी जिम्मेदारी दिखी। तो ये बात भी सही है, ट्रू। देखो ये लाइन यहाँ पर लिखी हुई है।
Algu and Jumman embraced each other at the end of the story, कि जुम, अलगू और जुम्मन ने एक दूसरे को एम्ब्रेस, एम्ब्रेस का मतलब मैंने आपको बताया था गले लगाना, एक दूसरे को गला, गले लगा लिया at the end of the story, story के एंड में। देखो ये लाइन यहाँ पर लिखी हुई है, जो हमने पढ़ा है वही हमने यहाँ पर ट्रू एंड फॉल्स के तौर पे बताया, भी सही है। होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैंने आपको बहुत ही डिटेल में और बहुत ही बारीकी से इस पूरे चैप्टर को अलग-अलग वीडियोस में कंप्लीट करके आपको पढ़ाया है। होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप मेरी मेहनत को सिर्फ और सिर्फ शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करके ही दिखा सकते हैं। होप करता हूँ आपके लिए मैं पूरी कोशिश करके वीडियोस बनाता रहूँगा और आपको पसंद आते रहेंगे। Thanks for watching.